Hello friends, welcome back. दोस्तों, आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल ईवी मेनिया इनोवेशंस में। आज का वीडियो काफ़ी खास होने वाला है, क्योंकि आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं हमारे इलेक्ट्रिक मोटर्स और हमारे आईसी इंजन के बीच के डिफरेंस के बारे में, और ये जानने की कोशिश करेंगे कि क्यों ऐसा माना जा रहा है कि इलेक्ट्रिक व्हीकल्स हमारे इंटरनल कंबस्शन इंजन को पूरी तरह से रिप्लेस करने का पोटेंशियल रखते हैं। लेकिन अगर आप ऐसा सोच रहे हैं कि आज के वीडियो में हम लोग सिर्फ ये बात करने वाले हैं कि इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की एफिशिएंसी ज़्यादा होती है या उनका कार्बन इमिशन कम होता है, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। बल्कि आज हम लोग उन कुछ कॉन्सेप्चुअल बेसिक डिफरेंसेस के बारे में बात करेंगे जो कि इलेक्ट्रिक व्हीकल्स और पेट्रोल व्हीकल्स के बीच में होता है, यानी कि आईसी इंजन्स और हमारी इलेक्ट्रिक मोटर्स के बीच में होता है। और हमारी इलेक्ट्रिक मोटर्स में हम लोगों को वो क्या मेजर एडवांटेजेस मिलते हैं जिससे कि ऐसा माना जा रहा है कि इलेक्ट्रिक मोटर्स आने वाले दिनों में पूरी तरह से आईसी इंजन्स को रिप्लेस कर देंगी और इसीलिए फ्यूचर के व्हीकल्स को इलेक्ट्रिक व्हीकल्स ही माना जा रहा है। तो दोस्तों, शुरू करते हैं आज का वीडियो और जानते हैं पूरी डिटेल के साथ हमारे इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के कुछ मेजर बेनिफिट्स जो कि हमारे आईसी इंजन्स के कंपेरिजन में आते हैं। पहले बात करते हैं इंटरनल कंबस्शन इंजन की बेसिक वर्किंग की। और इंटरनल कंबस्शन इंजन में हम लोग फ्यूल की एनर्जी को सबसे पहले कन्वर्ट करते हैं हीट में, और इसके बाद इस हीट को हम लोग कन्वर्ट करते हैं मैकेनिकल मूवमेंट में, जो कि हमें मिलता है रोटरी मूवमेंट के फॉर्म में, जो कि हमें मिलता है क्रैंकशाफ्ट पर। डिटेल में समझें तो हम लोग इंजन में फ्यूल को एक क्लोज चैम्बर में बर्न करते हैं, जिसको कि हम लोग जानते हैं सिलेंडर ब्लॉक के नाम से। और जब इस फ्यूल को हम लोग इस क्लोज चैम्बर में ऑक्सीजन की प्रेजेंस में बर्न करते हैं तो काफ़ी ज़्यादा हीट प्रोड्यूस होती है और एक तरह से एक्सप्लोजन होता है फ्यूल का, क्योंकि फ्यूल जो होता है कंप्रेस्ड फॉर्म में होता है। और इस एक्सप्लोजन और हीट के कारण हमारी जो एयर होती है उसके अंदर की वो एक्सपांड होती है, जिसके कारण कि हमारे पिस्टन को अपर साइड और लोअर साइड का मूवमेंट मिलता है। और ये जो मूवमेंट होता है लीनियर मूवमेंट, ये हमारी क्रैंकशाफ्ट के थ्रू रोटरी मूवमेंट में कन्वर्ट हो जाता है। तो दोस्तों ओवरऑल अगर हम लोग हम लोग इस प्रोसेस को समझें तो इस प्रोसेस में काफ़ी ज़्यादा अमाउंट में हीट प्रोड्यूस होती है, काफ़ी ज़्यादा वियर एंड टीयर होता है जो कि हमारे पिस्टन के कारण होता है। और साथ ही में चूँकि हम लोग फ्यूल को बर्न करते हैं तो इसका 100% जो कंबस्शन होता है फ्यूल का बर्निंग नहीं होता है, और कुछ बचा हुआ जो फ्यूल होता है वो हमारे एग्जॉस्ट के थ्रू बाहर निकल जाता है, जो कि कार्बन इमिशन के नाम से जाना जाता है और जिसके कारण कि पॉल्यूशन प्रोड्यूस होता है। और दोस्तों अगर आप इस पूरी प्रोसेस को देखेंगे तो इसमें आप देखेंगे कि काफ़ी ज़्यादा लॉसेस होते हैं, क्योंकि फ्यूल भी पूरा नहीं जलता है, काफ़ी ज़्यादा वेयर एंड टीयर होता है, फ्रिक्शन होता है हमारे पिस्टन के कारण। और साथ ही में इसमें जो काफ़ी ज़्यादा हीट प्रोड्यूस होती है, जो कि हमारे फ्यूल की एनर्जी को काफ़ी ज़्यादा वेस्ट कर देता है। एक अच्छी चीज़ ये है कि जो हम लोग फ्यूल यूज़ करते हैं, जैसे कि पेट्रोल या डीजल, उनकी कैलोरीफिक वैल्यू इतनी ज़्यादा होती है, यानी कि उनकी एनर्जी डेंसिटी इतनी ज़्यादा होती है कि थोड़ा सा फ्यूल भी जो होता है वो काफ़ी ज़्यादा एनर्जी प्रोड्यूस कर लेता है। इसलिए काफ़ी ज़्यादा वेस्टेज के बाद भी हमारे इंजन में हमको थोड़े से फ्यूल से भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी रनिंग मिल जाती है। तो ये तो हो गया दोस्तों एक इंजन का बेसिक वर्किंग प्रिंसिपल। अब आगे की और हम लोग डिटेल में बात करते हैं। अब इस पूरी प्रोसेस में आप लोग समझ गए होंगे कि जो पावर प्रोडक्शन होता है, यानी कि एक्सप्लोजन के कारण जो पिस्टन का मूवमेंट होता है और जो पावर प्रोड्यूस होता है वो स्मूथ नहीं होता है थ्रू आउट, वो वन टाइम के लिए होता है, सडन होता है और बाकी केसेस में पावर प्रोडक्शन नहीं होता है। बाकी के अगर चारों स्ट्रोक की बात करूँ तो अब इसको रेगुलेट करने के लिए हम लोगों को फ्लाईव्हील को यूज़ करना पड़ता है। फ्लाईव्हील पिक्चर में आता है और फ्लाईव्हील एक तरह से काफ़ी हैवी एक मेटल बॉडी होती है जो कि एक तरह से रेगुलेटर का काम करती है, यानी कि पावर को एब्जॉर्ब करती है। जब काफ़ी ज़्यादा पावर प्रोड्यूस होता है तो उसको एब्जॉर्ब कर लिया जाता है और बाकी के जब दूसरे तीन जो स्ट्रोक होते हैं जिसमें कि पावर प्रोड्यूस नहीं होता है वहाँ पर उसको डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाता है। तो एक तरह से ये कुशनिंग का काम करता है पावर प्रोडक्शन में। तो ये भी अपने आप में काफ़ी हैवी हो जाता है और ओवरऑल हमारे इंजन का वेट बढ़ा जाता है इन, और ये जो हमारे इंजन के जो कुछ drawbacks है उसको ओवरकम करने में काम आता है। फ्लाईव्हील के अलावा एक और मेजर इंपॉर्टेंट अटैचमेंट होता है हमारे इंजन के साथ, वो होता है गियर बॉक्स। और जो गियर बॉक्स होता है वो आप लोग जानते हैं कि डिफरेंट डिफरेंट गियर्स का कॉम्बिनेशन होता है, जो कि हम लोग हमारी रिक्वायरमेंट के हिसाब से शिफ्ट करते हैं ताकि हमको हमारा रिक्वायरमेंट का परफॉर्मेंस मिल पाए। अब आप लोगों को इसको ये भी समझना होगा कि ये जो गियर बॉक्स होते हैं ये हमारे व्हीकल के परफॉर्मेंस को इम्प्रूव करने के लिए नहीं होते हैं, बल्कि हमारे इंजन के जो डिसएडवांटेजेस होते हैं, जो drawbacks होते हैं, उसको ओवरकम करने के लिए हम लोगों को गियर बॉक्स यूज़ करना पड़ता है। और इसके अलावा अगर गियर बॉक्स की भी बात करें, उसके अटैचमेंट की बात करें, तो साथ में पिक्चर में आता है क्लच। क्लच भी गियर बॉक्स का ही एक मेजर अटैचमेंट होता है, जिसके बिना कि हम लोग गियर को शिफ्ट नहीं कर सकते रनिंग कंडीशन में। और ये दोनों चीज़ें होती हैं, ये भी हमारे इंजन को drawbacks को, जो इंजन के drawbacks होते हैं उनको ओवरकम करने के लिए ही यूज़ किए जाते हैं और ये भी हमारे सिस्टम की एफिशिएंसी को अच्छा खासा कम कर देते हैं और हमारे ड्राइव ट्रेन सिस्टम को और ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड कर देते हैं। अब हम लोग समझते हैं कि क्यों हम लोगों को गियर बॉक्स को यूज़ करने की ज़रूरत पड़ती है हमारे इंजन के साथ। इसको समझने के लिए हम लोगों को इंजन के परफॉर्मेंस कर्व को एनालिसिस करना पड़ेगा। और यहाँ पर जो आप लोगों को कर्व दिख रहा है इसमें बेसिकली तीन पैरामीटर आप लोगों को दिखेंगे। सबसे पैरा, पहला पैरामीटर जो कि मेरे लेफ्ट हैंड साइड में वर्टिकल लाइन है वो है इंजन का टॉर्क। इसके बाद राइट हैंड साइड में वर्टिकल लाइन है वो पावर की है। और इसके बाद जो हॉरिजॉन्टल लाइन है बॉटम में वो है स्पीड की। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो ब्लू लाइन है वो टॉर्क की है, रेड लाइन जो है वो पावर की है।
अब यहाँ पर आपको क्लियरली दिख रहा होगा कि बेसिकली मैंने इन पूरे टॉर्क और पावर जोन को बेसिकली तीन सेगमेंट में डिवाइड किया हुआ है। बेसिकली अगर मैं टॉर्क की बात करूँ तो अगर हम लोग मैक्सिमम टॉर्क को देखें तो आपको यहाँ पर दिखेगा कि 3000 से 4000 का जो इंजन आरपीएम है वहाँ पर आपका मैक्सिमम टॉर्क प्रोड्यूस होता है। और स्टार्टिंग में जबकि मैं बात करूँ 1000 से 2000 के बीच में वहाँ पर सबसे कम टॉर्क होता है। और जैसे ही आप हाईएस्ट स्पीड पे आते हैं, जैसे कि 5000 से लेकर 6000 या 6000 के बाद, तो यहाँ पर टॉर्क आपका बहुत ज़्यादा कम हो जाता है। इसी तरह से अगर इंजन की पावर की बात की जाए तो 5000 से 6000 आरपीएम के बीच में आपको मैक्सिमम पावर मिलता है। तो दोस्तों यहाँ पर आप ये अब इस पूरे कर्व को समझ गए होंगे। अब हम लोग इसके drawbacks की बात करते हैं। जब हम लोग व्हीकल स्टार्ट करते हैं तो हम लोगों को लगता है हाईएस्ट टॉर्क, लेकिन जब हम लोग इंजन के पैरामीटर पर देखें तो व्हीकल स्टार्टिंग के टाइम पर चूंकि आरपीएम कम होता है तो यहाँ पर जब आपका टॉर्क प्रोडक्शन होता है वो काफ़ी ज़्यादा कम होता है, स्पेशली 1000 से 2000 के बीच में जो टॉर्क प्रोडक्शन है वो काफ़ी ज़्यादा कम है। तो इन ओवरऑल हम लोगों को यहाँ पर इंजन के टॉर्क को बढ़ाने की जरूरत पड़ती है और उसके लिए हम लोगों को गियर का यूज़ करना पड़ता है। और हमारा जो गियर होता है फर्स्ट गियर वो ये करता है कि वो स्पीड को काफ़ी कम कर देता है और टॉर्क को काफ़ी ज़्यादा बढ़ा देता है, ताकि हम लोगों को जो इंजन का एक्चुअल टॉर्क मिलता है वो काफ़ी कम होने के बाद भी हमारी जो व्हीकल में हमको काफ़ी ज़्यादा ज़्यादा टॉर्क मिल जाता है फर्स्ट गियर में, क्योंकि हम लोग स्पीड को काफ़ी कम कर देते हैं। इसी तरह से हम लोगों को सेकंड गियर पे आना पड़ता है। सेकंड गियर के केस में फर्दर हमारी स्पीड बढ़ जाती है और टॉर्क थोड़ा सा कम हो जाता है। इस तरह से बढ़ाते बढ़ाते हमको थर्ड और फोर्थ गियर में बराबर का परफॉर्मेंस मिलता है और हम लोग थर्ड और फोर्थ गियर में हमारे उस जोन में आ जाते हैं जबकि हमको मैक्सिमम टॉर्क का जोन मिलता है। आप लोगों के लिए नॉलेज के लिए मैं ये भी बता दूं कि ये जो मैक्सिमम टॉर्क का जोन होता है ये हाईएस्ट एफिशिएंसी का जोन होता है। अगर हम लोग इसी जोन में गाड़ी को चलाते हैं, यानी कि इस पर्टिकुलर आरपीएम पे, जैसे कि यहाँ पर इस कर्व के साथ है 3000 और 4000 के आरपीएम पे हम लोग अपनी गाड़ी को चलाएंगे तो हमको हमेशा मैक्सिमम एफिशिएंसी मिलेगी, फ्यूल इकोनॉमी सबसे ज़्यादा मिलेगी हाईएस्ट टॉर्क वाले जोन में चलाने के पर। तो और आप समझ गए होंगे। इसके बाद अगर मैं बात करूँ पाँच से छः हज़ार आरपीएम के बाद की, तो यहाँ पर भी आपका टॉर्क काफ़ी ज़्यादा कम हो जाता है। इन टोटलिटी अगर मैं इंजन के परफॉर्मेंस के डिवाइड करूँ तो ये दो जोन में डिवाइड हो जाता है। एक तो होता है हाईएस्ट टॉर्क जोन और बाकी का जोन जो होता है वो लो लो टॉर्क जोन का होता है। तो ओवरऑल हमको गियर के थ्रू हाईएस्ट टॉर्क जोन में शिफ्ट होना पड़ता है ताकि हमारे व्हीकल को प्रॉपरली ड्राइव मिले। तो हमारे इंजन के इसी परफॉर्मेंस के ड्रॉबैक के कारण ही हम लोग को गियर बॉक्स का यूज़ करना पड़ता है। और अगेन गियर बॉक्स के सिंक्रोनाइज करने के लिए, यानी कि एंगेज डिसएंगेज करने के लिए हम लोगों को क्लच का यूज़ करना पड़ता है। तो हमारे इंजन का जो drawbacks है वो गियर बॉक्स ही ओवरकम करता है।
शॉर्ट अगर मैं बोलूँ तो इंजन में काफ़ी ज़्यादा कंपोनेंट्स तो यूज़ होते ही हैं, जैसे कि पिस्टन हो गया, कनेक्टिंग रोड हो गया, कनेक्ट शाफ्ट हो गए, इसके बाद आपके इनलेट एग्जॉस्ट वाल हो गए, और उसके बाद आपका फ्लाईव्हील आ गया है। और साथ ही में साथ इंजन के लिए हम लोगों को दूसरे बहुत सारी दूसरी चीज़ों का यूज़ करना पड़ता है, जैसे कि लुब्रिकेंट्स का यूज़ करना पड़ता है, जिससे कि हमारे जो पिस्टन्स के बीच का फ्रिक्शन कम होता है। फिर हमको गियरबॉक्स में भी लुब्रिकेशन का यूज़ करना पड़ता है ताकि गियर्स का वेयर आउट कम हो। गियरबॉक्स अपने आप में काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड डिज़ाइन हो जाता है, इसमें काफ़ी सारे गियर्स यूज़ होते हैं और इन गियर्स को सिंक्रोनाइज करने के लिए यानी कि शिफ्टिंग के लिए हम लोगों को क्लच का यूज़ करना पड़ता है, जिससे कि हमारे रिक्वायरमेंट के हिसाब से जो गियर है एंगेज डिसएंगेज होते रहे। अब बात अगर हम लोग फ्यूल इंजेक्शन की करें तो हम लोगों को यहाँ पर फ्यूल टैंक का यूज़ करना पड़ता है फ्यूल स्टोरेज के लिए। फिर पिक्चर में आता है हमारा फ्यूल फिल्टर, इसके बाद हम लोगों को फ्यूल इंजेक्शन पंप या फिर सी आर डी आई का यूज़ करना पड़ता है, कॉमन रेल इंजेक्शन सिस्टम्स का। अब जो फ्यूल हमारा अनबर्न रहता है, जिसका कि बर्निंग नहीं होता है, उसको एग्जॉस्ट के लिए एग्जॉस्ट मैनिफोल्ड, साइलेंसर। और अब हमको अपने इंजन को स्टार्ट करने के लिए यूज़ करना पड़ता है हमारे स्टार्टर का। और अब इस स्टार्टर को चलाने के लिए हम लोगों को यूज़ करना पड़ता है लेड एसिड बैटरी का। अब इस लेड एसिड बैटरी को भी हमको चार्ज करना है, तो यहाँ पर हम लोगों को इंजन की क्रैंकशाफ्ट के पीछे हमको हमारे को अटैच करना पड़ता है अल्टरनेटर। अब चूँकि इंजन में काफ़ी ज़्यादा हीट प्रोड्यूस होती है तो उसको कूल करने के लिए इंजन को हमको यूज़ करना पड़ता है रेडिएटर, और रेडिएंट में यूज़ करना पड़ता है कूलेंट। ओवरऑल अगर ओवरऑल अगर आप देखेंगे तो इंजन का डिज़ाइन काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड तो होता ही होता है। इसमें हमको बहुत सारे अलग अलग कंपोनेंट्स का यूज़ करना पड़ता है ताकि हम लोग इंजन के जो दूसरे drawbacks है उसको ओवरकम कर पाएँ और उसको फंक्शनल के लिए बना पाएँ, ताकि हमको हमारे रिक्वायरमेंट का परफॉर्मेंस मिले। सारी बात की हम लोगों ने इंजन के drawbacks की और हमारे आईसी इंजन के डिज़ाइन और कंस्ट्रक्शन के कॉम्प्लिकेशंस की। अब हम लोग बात करेंगे इलेक्ट्रिक मोटर्स के बारे में, और यहाँ पर आप जो ग्राफ देख रहे हैं ये टिपिकल एक bldc motor का परफॉर्मेंस ग्राफ है। हालांकि काफ़ी सारे मैन्युफैक्चरर अलग अलग टाइप की मोटर यूज़ करते हैं। इनफैक्ट हमारे देश में भी अलग अलग टाइप की electric motor अवेलेबल है इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के लिए, लेकिन bldc motor सबसे कॉमनली अवेलेबल है और सबसे ज़्यादा पॉपुलर है। इसके बाद पीएमएसएम मोटर आती है, लेकिन उसकी अवेलेबिलिटी कम है, प्राइस भी ज़्यादा है, और वर्ल्ड के कुछ रिनोन मैन्युफैक्चरर्स हैं वो three phase AC induction motors भी यूज़ करते हैं। कुछ लोग सिंक्रोनस मोटर भी यूज़ करते हैं। हालांकि सब मोटर्स की अपनी अलग अलग प्रॉपर्टीज़ होती हैं, जैसे कि bldc motor का स्टार्टिंग टॉर्क काफ़ी ज़्यादा हाई होता है, जो नॉर्मली रेटेड टॉर्क के 2.5 टाइम्स तक जा सकता है। इसके बाद अगर मैं इंडक्शन मोटर की बात करूं तो इनका जो होता है टॉर्क ऑलमोस्ट कांस्टेंट होता है थ्रू आउट द स्पीड, तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा हायर से पावर की मोटर को सिलेक्ट करना पड़ता है, लेकिन इनकी एफिशिएंसी जो होती है bldc motor से काफ़ी ज़्यादा ही होती है। वैसे अगर नॉर्मली मैं इलेक्ट्रिक मोटर्स के बारे में बात करूँ जो कि हम लोग इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में यूज़ करते हैं, तो इनकी एफिशिएंसी 80 से लेकर 95 के बीच में जाती है। नॉर्मल केसेस में 90 तक तो आपको एफिशिएंसी मिल ही जाती है।
रेटेड पावर के कंजप्शन के टाइम पर। तो सबसे पहले अब हम लोग bldc motor की बात करते हैं। तो यहाँ पर आप bldc motor के परफॉर्मेंस कर्व में बेसिकली दो चीज़ों का आप पैरामीटर आपको मिलेंगे। सबसे पहले आपको मिलेगा पावर का, जो कि आपकी रेड लाइन है, और उसके बाद आपको टॉर्क का मिलेगा, जो कि दोनों वर्टिकल लाइन रिप्रेजेंट करती है। एक लेफ्ट हैंड साइड में वर्टिकल लाइन रिप्रेजेंट कर रही है टॉर्क और राइट हैंड साइड की वर्टिकल लाइन रिप्रेजेंट कर रही है पावर। बॉटम की जो हॉरिजॉन्टल लाइन है वो आपका स्पीड को रिप्रेजेंट कर रही है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस ग्राफ में जो आपका इनिशियल स्टार्टिंग टॉर्क है वो हाईएस्ट होता है। जैसा कि मैंने बताया 2.5 टाइम्स तक जा सकता है bldc motor के टाइम पर। अब दोस्तों जब आपका इलेक्ट्रिक व्हीकल स्टार्ट करते हैं हम लोग, तो उसके ऊपर फ्रिक्शन फोर्सेस काफ़ी ज़्यादा, मतलब जितने भी रेजिस्टिव फोर्सेस है काफ़ी ज़्यादा एक्टिव होते हैं, तो काफ़ी ज़्यादा आपको फोर्स चाहिए उन सबको ओवरकम करने के लिए और आपके व्हीकल को स्टेशनरी कंडीशन से रोटरी कंडीशन में लाने के लिए। तो चूँकि स्टार्टिंग में सबसे ज़्यादा टॉर्क चाहिए और आपकी bldc motor यहाँ स्टार्टिंग में ही सबसे ज़्यादा टॉर्क देती है, जो कि आपका रेटेड टॉर्क के 2.5 टाइम्स तक हो सकता है। तो अब आपको डायरेक्टली ही ढाई गुना ज़्यादा टॉर्क मिल रहा है स्टार्टिंग में, तो आपको electric motor में किसी भी टाइप के गियर बॉक्स की ज़रूरत नहीं पड़ रही है, डायरेक्ट आप लगा रहे हैं और आपको स्टार्टिंग टॉर्क मिल रहा है। इसके बाद जैसे जैसे स्पीड आपकी बढ़ती जाती है, मोटर का टॉर्क कम होता होता जाता है और उसका पावर बढ़ता जाता है। इन शॉर्ट अगर आप इसको समझे तो जब मैं हायर स्पीड की तरफ जाता हूँ तो मेरे को जो टॉर्क होती है उसकी रिक्वायरमेंट कम हो जाती है और उसके साथ साथ मेरा पावर बढ़ जाता है। एक पर्टिकुलर रेटेड पावर पे हम लोग जब आ जाते हैं, यानी कि रेटेड आरपीएम पर हम लोग आ जाते हैं, तो हमको एक मॉडरेट टॉर्क मिलता है और उस समय हमारी व्हीकल की एफिशिएंसी भी सबसे ज़्यादा होती है। तो ओवरऑल अगर आप लोग देखें, इस कर्व को समझें, तो इसमें किसी तरह से भी आपको गियर बॉक्स की रिक्वायरमेंट नहीं है, क्योंकि आपको स्टार्टिंग में ज़्यादा टॉर्क मिल गया और जैसे जैसे आपकी स्पीड बढ़ी, आपका जो टॉर्क की रिक्वायरमेंट कम होती गई, वैसे वैसे bldc motor का भी टॉर्क कम होता जाएगा। तो आपको अब इस मोटर में गियर बॉक्स नहीं चाहिए, गियर बॉक्स नहीं चाहिए तो आपको क्लच की भी रिक्वायरमेंट नहीं है। इसी के साथ क्योंकि मोशन पावर प्रोडक्शन बिल्कुल स्मूथ है, तो आपको यहाँ पर किसी भी तरह से फ्लाई व्हील की रिक्वायरमेंट भी नहीं है। और यहाँ पर जो आपका कंस्ट्रक्शन है इलेक्ट्रिक पावर ट्रेन का, वो हमारे आईसी इंजन पावर ट्रेन के कंपेरिजन में काफ़ी ज़्यादा सिंपल हो जाता है। इलेक्ट्रिक पावर ट्रेन सिस्टम की अगर मैं बात करूँ तो आपके जो कंस्ट्रक्शन होता है और जो वो और इसका जो डिज़ाइन होता है काफ़ी ज़्यादा सिंपल हो जाता है और नंबर ऑफ कंपोनेंट भी काफ़ी कम होता है। अगर मेजर कंपोनेंट की बात करूँ तो उसमें आ जाता है बैटरी पैक, आपका एनर्जी स्टोर करने के लिए एक कंट्रोलर जो कि आपकी bldc motor को कंट्रोल करता है और आपकी bldc motor. अब हम लोग अगर bldc motor की भी बात करें तो bldc motor की खासियत है कि इसमें मूविंग पार्ट बिल्कुल नहीं है, रोटर होता है जो आपका रोटेट करता है, वो भी बेयरिंग के अंदर रोटेट करता है। तो यहाँ पर जो मूविंग पार्ट है वो खाली रोटर होता है। जो फ्रिक्शन होता है वो बहुत कम होता है, हीट जो प्रोड्यूस होती है वो भी काफ़ी कम होती है, इसको काफ़ी इजीली हैंडल कर सकते हैं। हायर एनर्जी डेंसिटी की मोटर है तो आप लिक्विड कूलिंग के लिए जा सकते हैं, नहीं तो नॉर्मल कंडीशन में उसकी भी ज़रूरत नहीं पड़ती है।
और अगर मोटर के कंस्ट्रक्शन की बात करें तो क्योंकि मोटर काफ़ी पहले से ही बन रही है, उसका डिज़ाइन और कंस्ट्रक्शन काफ़ी सिंपल होता है, नंबर ऑफ कंपोनेंट भी काफ़ी कम होते हैं। इंजन के कंपेरिजन में तो करीबन काफ़ी ज़्यादा कम कंपोनेंट्स मोटर के कंस्ट्रक्शन में लगते हैं। इसके बाद अगर हम लोग बैटरी पैक की बात करें तो यस, बैटरी पैक के अभी कुछ drawbacks हैं। अभी बैटरी पैक में काफ़ी इंप्रूवमेंट होना है और जो धीरे धीरे हो भी रहा है। आने वाले दो से पाँच सालों में बैटरी पैक काफ़ी अच्छी क्वालिटी के आएंगे, काफ़ी अच्छी लाइफ के आएंगे और काफ़ी कम रेट पर भी मिलेंगे। कंट्रोलर बहुत ज़्यादा क्रिटिकल नहीं होते, कंट्रोलर में काफ़ी ज़्यादा इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट यूज़ होते हैं और इनकी एफिशिएंसी भी काफ़ी ज़्यादा हाई होती है। तो ओवरऑल हमारे इलेक्ट्रिक व्हीकल की पावर ट्रेन का कंस्ट्रक्शन काफ़ी सिंपल होता है, इनकी एनर्जी भी काफ़ी ज़्यादा होती है और ये काफ़ी कॉम्पैक्ट हो जाते हैं हमारे आईसी इंजन के कंपेरिजन में। गियर बॉक्स कॉम्बिनेशन और इसी के साथ साथ क्लच रेगुलर डिसएंगेज इंगेजमेंट के कारण किसी भी आईसी इंजन व्हीकल को चलाना बिल्कुल भी आसान काम नहीं होता है। इनफैक्ट अगर हम लोग लोअर आरपीएम पे गलत गियर का सिलेक्शन करते हैं तो हमारी गाड़ी बंद हो जाती है और इसी तरह से अगर हम लोग हायर आरपीएम पे गलत गियर का सिलेक्शन करते हैं तो हमारी फ्यूल इकोनॉमी खराब हो जाती है। जबकि इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में इस तरह की कोई भी प्रॉब्लम नहीं आती। इनफैक्ट कोई भी इलेक्ट्रिक व्हीकल कभी नॉर्मली बंद नहीं होता है, बल्कि जैसे जैसे आपके व्हीकल पर लोड बढ़ता जाएगा वैसे वैसे उसकी मोटर का आरपीएम तो कम हो जाएगा, लेकिन वो तब तक चलती जाएगी जब तक उसकी टॉर्क की मैक्सिमम लिमिट रीच आउट नहीं हो जाती। इसीलिए इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को चलाना काफ़ी ईजी होता है। मैं अपने इस पूरे वीडियो को शॉर्ट में कंक्लूड करूँ तो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को जहां एक और चलाना आसान होता है, वही इनका कंस्ट्रक्शन और डिज़ाइन काफ़ी सिंपल होता है, इनकी रनिंग कॉस्ट काफ़ी कम होती है, साथ ही साथ इनका कार्बन इमिशन ऑलमोस्ट ज़ीरो के आसपास होता है, काफ़ी कम मेंटेनेंस होता है और ऐसी बहुत सारी खूबियाँ इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में होती है आईसी इंजन व्हीकल्स के कंपेरिजन में। हालांकि इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के अपने कुछ drawbacks भी है, जिसमें सबसे बड़ा बोटलनेक जो होता है इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का आज की डेट में वो है बैटरी पैक। जहाँ एक और बैटरी पैक की कॉस्ट काफ़ी ज़्यादा हाई होती है, वहीं उनकी चार्जिंग लाइफ काफ़ी ज़्यादा कम होती है, चार्जिंग में भी काफ़ी ज़्यादा समय लगता है। पर जैसे जैसे अभी रिसर्च चल रही है बैटरी पैक्स के ऊपर, वैसे वैसे ऐसा माना जा रहा है कि फ्यूचर में बहुत ही अच्छा और सस्टेनेबल सॉल्यूशन मिलने वाला है हम लोगों को एनर्जी स्टोरेज के लिए। और जब ऐसा हो जाएगा तो इलेक्ट्रिक व्हीकल का एक जो ये ड्रॉबैक है ये भी पूरी तरह से खत्म हो जाएगा और इलेक्ट्रिक व्हीकल्स पूरी तरह से रूल करेंगे हमारी ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री पे। तो दोस्तों, मैं फिर से आप लोगों के साथ हम्बल रिक्वेस्ट करता हूँ कि अपने एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करने की हर संभव कोशिश करें, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का यूज़ करें, अपना कार्बन इमिशन कम से कम रखें और फ्यूचर मोबिलिटी को यूज़ करें। Thank you very much.